हेलो गाइस वेलकम बैक अगें टू न्यू वीडियो तो कैसे हैं सारे उमीद करता हूं भाई बढ़िया होंगे तो आज है अपने साथ दुबारा से मारूती की स्विफ्ट और भाई लाएं तरुन भाई हमारे हापुड से तो भाई स्वागत है आपका चैनल पर तो तरुन आपके गाड़ी है कौन सा मॉडल है सबसे पहले बता दू निस मॉडल है भाई अब यह नॉर्मल मारूती स्विफ्ट से काफी अलग है बता दो क्या अंतर है इसमें बागी स्विफ्टों से इसमें मैंने इंस्टॉल की हुई है अच्छा सी एंजी लगवा रखे आपने इ लिए उन लोगों के लिए वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव है सबसे पहले गाड़ी के वॉकरांड से बात कर लेते हैं यह बेस मोडल गाड़ी है न तो इसमें आपने वील कैप अगयरा लगवा रखे हैं चीक है बागे और एस सच कुछ काम नहीं करवा रखा अच्छा सब्सक्राइब करते हैं तो नाइट में ट्रेवल करते हैं तो नाइट में जो लाइट है वह इस्तम से फोकस करके रिफ्लेक्ट करते हैं यह बीठीक बात है तो नाइट मनें कालें अगर कर अनुद तो भाई यह भी करवा देते हैं और सारे शींचे आपने पास तो भाई फिस पहले बात करने पीछे बारे में डिक्की देख लेते हैं कि क्या सिच्छोशन है डिकी की आगे से कूल नी पढ़ेगी है अगे से खोलनी बढ़ेगी ठी कुछ बूट स्पेस तो यह देख लो आप इतनी जगा बच रही है इसमें तो दो दो बंदों का समान आएगा इसमें से ज़्यादा करनी आएगा और नीचे भी आप कुछ रख सकते ऐसे तो फिर भी ज़्यादा ही मिल रहा है बूट स्पेस नहीं वैगेनार के बराबर ही मान तो इसलिए मैंने छोटा स्लेंडर ही लगवाए और इसमें बात करेंगे तब तक आपको में बुरी फिटिंग दिखा देता हूं काड़ी की तो फिटिंग काफी व्रॉपर करीवी है यह देख लोग ठीक है और आवरेज की बात वीडियो के लास्ट में करेंगे आपको तो वह आप देख लो इसका जी यह वाला है ठीक है बोनट उसका अनलॉक हो चुका है तो आप बता रहे हैं मीजो की किट लगवा रखी है इसमें अपने ठीक है बड़ी है भाई यह देख लो अपने इंजेक्टर रेल्स हो गए और अपना फिलिंग वाल जो है बहुत ही ख सीधा आ रहा हो इसके इस्यू अगयरा हो गए अपने और यह हो गया अपना रिड्यूसर तो भाई आगे से बहुत ही प्रीमें में कोई देखकर नहीं बता सकता कि इसमें सिलेंडर लगा हुआ या फिर सी एंजी किट लगी हुई है आपको मैं फिलिंग वाल दिखा देता ह है और सी कंप्लाइंस प्लेट यहां मिल जाएगी आपको तो भाई यह अपनी गाड़ी पीस फोर है इसमें अपना रेजिस्टर्ड है सब कुछ कोई सीन नहीं उल्टा सीथ है ना इसमें अपनी किया हो गई इन सब में थोड़ी दिक्कत आ रही है चड़ाने की आर सी पे ल लेकिन मैंने जब से से लगवाई यह तो मेरा बहुत चादा कोस्टिंग का कम मुझा ठीक है तो वेन्यों भी पेट्रोल पे चला रहे है ना वेन्यों की बाद में गरेंगे यह मैं आपको दिखा दिखा दिए अपना मीजो का पोरा सिस्टम मीजो की प्रीमिम किट लगवा लगवा रखी है तो भाई कोस्टिंग के ऊपर आ जाते हैं एक बार कि क्या कोस्टिंग पड़ी थी आपको इसमें टोटल अप्रोक्सिमेटली मेरे को 43,000 के आसपास यह कोस्टिंग पड़ी है अच्छा मतलब अभी जल्दी में करवाया यह काम आपने है ठीक है कितने दिन लोग दिवाने हो गएं तो भाई अब में मुद्धे पर आ जाओ कि एवरेज क्या दे रही है तो नहीं है बट वही है कि तीन सो साड़े तीन सो रुपे में सेलेंडर मेरा फूल होता है और मेरा कितने किलो कैस आती है साड़े तीन सु रुपे में यह पांच साड़े किलो में चलती है तो अगर मोटा मोटी आवरेज हम लगाएं तो भाई कितना बैठ रहा है तीस तक तो बैठ ही रहा है मिनिमम इतना तकड़ा आवरेज देरिया स्विफ्ट अपनी है तो फुली साड़िसफाइड होगा आपके तो फुरी में ही चल रही है ठीक है बहुत ब तो आप देख सकते हैं चाले सदार कुछ चली हुई है तो भाई आपने जो केट लगवाई थी वह ठीक है बीस जार पर केट लगवाई थी तो आपने मोटा मोटी बीस हजार किलो मेटर ही चला दिये तो भाई एक आपका जो लास्ट वर्ड होता है कि भाई मैं सबसे बड़ी चीज तो भाई अपनी मारूती की गाड़ी है तो बढ़िया है चलो तो अब एक बार थोड़े से चला कर देखते हैं गाड़ी को आजवाब दूसरी साइड से तो गाईज मैंने सीट अपने साफ से एड़ेस्ट कर लिया और वीडियो अनकटी है अपना पूरा चला कर देखते हैं इसको विदाउट एसी चलाएंगे पहले फिर एसी पर चलाएंगे तो आप स्टार्ट कर लेते हैं तो यह देखनो आप अभी यह आ जाएगी थोड़ी फर्स्ट गेर में भाई पिक अप तो बड़ी है इसका सींग में भी तो अभी नॉन एसी चल रही है नॉन एसी और बड़ी आवरेज जैती होगी मेरे क्याल से ठीक है अब एसी अमने ओन कर लिया गाई तो एसी जैसे ऑन हुआ हलकी सी गाड़ी की साउंड भी चैंज होती ह और आपको हलका सा मेहसूस होगा कि जी चला ए गाडी ठोटकी सी मेह थाउज तो हहां हलकी सी दबती यहने दल और बागी ओड़िया चल रही है तो ही सभी चल रही है गाड़ी तो इसका क्या बताया उन्होंने आपके cng वालों ने चीज बताया मुझे चेक इंजन लाइट का मैंने एक दो बार दिखाया भी उनको कि जो वायर वायर कट होते हैं प्लग्स के इस वज़े से उसमें जो और जो जो सेंसर होता है जो एक्जोस सेंसर होता है उसके तरू भी यह आ सकती है चेक लाइट इंजन अच्छा एक्जोस सेंसर जो मोडिफाइड होता है पेट्रोल इंजन की गाड़ियों में पेट्रोल के कोड़िंग होता है बट अब हम चला रहे हैं तो cng में पॉलिशन भी कम है तो उसके कोड़िंग सेंस करके चेक लाइट इंजन वगर इसके बाद भी तो भाई काफी अच्छी लगी मैं आपको थोड़ी सी गाड़ी स्ट्रेच करके दिखाना चाहूंगा जो भाई के मन में डाउट होता है कि ज्यादा दबती है कुछ होता है देख लो भाई बर्नाउट दे रही है cng पे भी अपना वील स्पिन मार रहे है ब तो मैं एक बन तर्टी से पार नहीं लेगे जाता हूं अच्छा तो मतलब स्लो ड्राइबर और एक दम प्यार गाड़ी चलाते हूं गाड़ी से प्यार करते हूं है ज्यादा चलाना बेक्टरनाग है ज्यादा इजी भी चलाना ठीक है नॉमल जलानी चाहिए 60-90 इसके अप सिलेंडर इसके लिए more than enough है तो भाई पहले तो यार बहुत बढ़ी अलगाफ से मिलके और आपका ये एक honest review शेयर करने के लिए बहुत बहुत थैंक्यू तो भाई मेरे को randomly CNG pumper मिले तो आप मेंसे अगर किसी को अपनी गाड़ी का वीडियो शूट कराना है तो आप मेरे को दोस्तों को recommend करते हो कि स्विफ्ट में लगवाई या नहीं कि अपने budget है सभी का मैं तो यह recommend करूंगा budget के coding देखा जाए तो बैस्ट है अपने आप में ठीक है और और CNG company fitted लेना चाहे तो अब तो company fitted भी आरी आपको पांच के आसपास में पढ़ गई होगी तो पांच पे आपने 40 और लगा दिये आपको पांच लाग 40,000 में CNG गाड़ी मिल रही है एक तरह से भाई आज की रेट में अगर company fitted लेने जाते हैं तो आट लाग से कम में कोई CN लगवाओ हमने गलती कर दी क्योंकि भाई होता है कभी कभी अपने को अलग को स्ट्राइ करना तो हमने ट्राइ कर लिया लेकिन भाई ने बीएस फोर में लगा रखिया यह पूरी लीगल अगाड़ी इसको CNG पे चलाना बाकी बड़ी अलगा भाई इसी के साथ वीडियो का लोगे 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 लोग